अगर आप भी इसी तरह से दवाईयों का नाश्टा करते हैं तो एक बात याद रखेगा अगर आपने खाने को दवाई की रूप में नहीं खाया तो आपको दवाईयों को खाने की रूप में फ्यूचर में जरूर खाना पड़ सकता है आज इंडिया में बिमारिया इतनी बढ़ चुकी है जो पहले हमने कभी देखी ही नहीं थी आज resources की कोई कमी नहीं है, knowledge की कमी नहीं है, medical industry ग्रो कर रहा है बट फिर भी क्यों बिमारिया इतनी बढ़ चुकी है बिकास जो missing link है वो है आपका खाना wrong eating habits आज बढ़ने की वज़े से ही हमारे बॉड़ी में जो कमी, nutrition की कमी और जो अलग-अलग pain बढ़ चुके है, challenges बढ़ चुके है उसकी वज़ा सिर्फ और सिर्फ खाना ही है हमें actually खाना इसलिए खाना चीए ताकि हम जो body को घिसते हैं हर रोस उसका repairing हो सके और दूसरा उसका growth हो सके बट आज क्योंकि हम इतना processed खाना खा रहे हैं, जंग खाना खा रहे हैं, उसकी वज़े से ना तो body का pain का repairing हो रहा है, wear and tear ठीक हो रहा है और ना ही हमारा growth हो रहा है, जल्दी बुढ़ापा आ रहा है और बिमारी आ रही है